दोस्तों, अगर आपके फ़ोन पर कैमरा को ओपन करने के बाद can not connect to the camera का प्रॉब्लम आ रहा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम की कंप्लीट सॉल्यूशन बताऊंगा। आप कैसे अपने camera error problem को फिक्स कर सकते हैं। इस वीडियो को देख के बहुत ही आसानी से इस प्रॉब्लम को आप अपने फ़ोन से दूर कर सकते हैं। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा और जो भी मैं स्टेप्स बताऊंगा इनको फॉलो करना है और बाद में आप देख सकते हो आपका कैमरा फ़ोन का ईजिली ओपन हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। हाँ तो भाई, अपने फ़ोन की camera error problem को फिक्स करने के लिए आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप्स का, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद सेकंड पर दिख जाएगा मैनेज ऐप्स का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिख जाएगा कैमरा का ऑप्शन। अगर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो ऊपर की तरफ सर्च बार है, यहाँ पर टैप करके कैमरा लिख के सर्च कर दीजिए तो आपके सामने कैमरा का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको कैमरा पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप परमिशंस, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, कैमरा, माइक्रोफोन, स्टोरेज। ठीक है, तो आपको कैमरा पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चेक कर लेना है आपका जो ग्रीन डॉट है ये अलाउ पर है या नहीं है। अगर अलाउ पर नहीं है तो अलाउ पर सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद यहाँ से बैक कीजिए। सेकंड आपको दिख जाएगा माइक्रोफोन का ऑप्शन, तो इसके ऊपर टैप करके आपको चेक कर लेना है कि अलाउ पर सिलेक्ट है या नहीं है। अगर नहीं है तो अलाउ पर सिलेक्ट कीजिए और यहाँ से बैक कीजिए। सेम आपको स्टोरेज पर भी चेक करना है अलाउ पर है या नहीं, तो यहाँ पर आपको अलाउ नहीं है तो अलाउ करना है और उसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद फिर से बैक कीजिए और आपको नीचे में एक ऑप्शन दिख जाएगा क्लियर डाटा का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा कर देना है और उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ से बैक करना है, अपने कैमरा को ओपन करना है और एक बार चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन पर कैमरा ओपन हो रहा है या नहीं है। अगर नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आपको फिर से बैक करना होगा। बैक करने के बाद यहाँ से आपको अपने फ़ोन की फाइल मैनेजर को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है कि आपका फ़ोन का स्टोरेज फुल तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन का स्टोरेज फुल होगा तो आपका कैमरा बार बार दिक्कत देगा और एरर प्रॉब्लम आएगा। तो अगर आपका स्टोरेज फुल है फ़ोन का तो आप अपने स्टोरेज को थोड़ा सा खाली कीजिए और उसके बाद कैमरा को ओपन करके देखिए, आपका कैमरा इजीली ओपन हो जाएगा। ये दोनों काम करके अगर आपके फ़ोन पर कैमरा ओपन नहीं हो रहा है तो लास्ट जो चांस है वो आपको अपने फ़ोन की पूरी डाटा को बैकअप लेना है। आपको अपने फ़ोन को एक बार फैक्ट्री रिस्टार्ट करना होगा। अगर आप अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर देंगे तो आपके फ़ोन का जो कैमरा प्रॉब्लम है वो परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा और दोबारा आपको एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से मैं आपको अच्छी तरह से सिखा पाया हूँ कि किस तरह से आपको अपने फ़ोन की camera error problem को हटाना है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करना और इसी रिलेटेड हेल्पफुल वीडियोस पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you so much for watching this video.